अब आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं वह है पी एम श्री योजना इस योजना को मैं पूरा समझाओंगा और इस योजना के तहत के रिकूट्मेंट में क्या फरक पड़ेगा यह बी बताए जाएगा आपको पताव अचीए अचा यह पतारमंत्री मोधी अचार मंत्री मोधी निकी आईडी एंस्टाग्राम एडी के लए टो आप इस्टाग्राम तो वो यूज निकरते होंगे यह बगवास माजी तुम लोगों ने भर दिया ट्विटर आइडियो गया चलो तो यह सब सभाट इस पूल फॉर्य इंडिया योजना वर्दान मंत्रे स्थ पूल फॉर राइस इंडिया डिन व इस यह से कशत करना जैसे कि आप लोगों को पता है कि नेश्टनल एडुकेशन पॉलिसी था हमने आपको पहले ही पह़ीं कहा था क्या कहा था कि उस नएदगेशन पॉ मुल्टिपल स्टेजिन में होगा क्यूंकि इसका मैंने प्राक्टिकल रीजन बताया कि मान लो आप एक और आप एक आर्मी पर सनों मतलब आर्मी में जॉप करते हो आपका बच्छा पढ़ता है किसी स्कूल केरला में और नेश्चनल पॉलिशी कहता है कि बच्छों को प्रामरी क्लास में वहां की लैंग्वेज में पढ़ा जायेगा आप उसे किस में पढ़ाया का अपका 6 महीने का ट्रांस्वर हो गया कहां पे किसी और स्टेट में लाइक तमिल नाडू अब वहां पे किसमें पढ़ा जाएगा तमिल में तो आपका बच्चा तो बिल्कुल बन जाएगा बिर्यानी अना सब कुछ अपने अंदर कैरी कर लेगा ठीक है विर्यानी इन दा सेंस की उसके सब्सक्नाइब धीकर नाव ही करे लगसर सीख पाईगा ठीक ना तो हमने कहा था कि निश्नल एजूक्षिशन पॉलिशी को भंटीपल इस्टेजेज में इंप्लिबेट कर जाएगा ऐस में स्टेट कॉवर्मट्में में सींगल स्टेज में इम्प्लिबेट कर सकता है जो स् कि जो भी स्कूल को चाहे सेंटर के हो चाहे स्टेट के हो ठीक है ना चाहे यूटी के हो ठीक है ना वो स्कूल में उप जैसे मानों सेंटर के के विए स्कूल के बात कर रहा हूं के विए सके इतने सारे स्कूल है तो सारे के सारे स्कूल को पीम श्रीयोजना के दूरूत नहीं मानों किसी पर्टिक्लर स्टेट में इन दो इस्कूलों को पी एम श्री योजना कि अंतरगत लाए कि समझाए मैं कि किसी डिस्ट्रिक में किसी इस्टेट में नमर पर्टिकल इस पर्टिकलर स्कूल को पी एम श्री योजना कि तुरू लाए इन जो इस्कूल आई जिन में पी फुल इस्पृट में फॉलो करा जाएगा इनमें एन एपी फुल इस्पृट में मतलब जो भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के एक लॉझिद रहे वो सारे के सारे वो सारे के सारे इसमें इंपलीमेंट करे जाएंगे और यह बहुत ही अच्छी बात है अब अगर आप लोगों को सही से जानकारी ना ओ तो आपको यह कोई मिस्कंडग कर सकता है क्या कि यार पीएम शरी जो पीएम शरी स्कूल है आपको यह मिस्कंडग कर सकता है कि पीएम शरी स्कूल या तो नए खोले जाएंगे या पुराने स्कूल को पीएम शरी कर दिया जाएगा जैसे अगर जो दिल्ली का है तो मैं उसे पता देता हूं यहा ना राच्किये प्रतीबा विकास विध्याल ले तो कुछ गुवर्मेंट इस्कूल दिल्ली गुवर्मेंट के जो एक्सिलेंसी शो करते हैं उनको इसके अंदर कैटेग्राइज कर दिया इनके टीचर्स भी बोड़ी सेलेक्ट करता है एक्जाम के तुरू इसलेक्ट होते हैं तो एक अच्छी इनिशेटिव गॉवर्मेंट के तुरू अगर इसको पॉजटिव में लिया जा इसका नेगेटिव साइड है ही नहीं और लिचल जाता है तो करेंगे क्या कुछ स्कूल मेंलो न presidential में मंलो साथ इस्कूल इस साथ में से किसी एक स्कूल को इन्होंने पिम शरी के थ्रू ले आए मतलब ऐसा बिलकुल है कि इसका नाम प्रव्य से प्रविबशी हो जाएगा के इस ही रहेगा लों की तरह काम करेगा दिल्ली में भी ऐसा होता राज के प्रतिवान विकास विधल्ले जो होता है उसमें वह एक रोल मॉडल की तरह काम करता है बाकी कॉमेड़ी स्कूल के लिए कि हमें भी इसी की तरह चीफ करना है रिजल्ट और सब कुछ तो आप लोग इसको मिसकंड़क्त ना करें यह पीएम श्री योजना यह ठीक ना और आपको यह भी बता देता हूं कि पीएम श्री योजना में स्टेट प्लस यूनियन सेंटर दोनों का शेर रहेगा 60 परसंट यह प्रवाइट करेंगे 40 परसंट यह रेशो वह आपस में हो सकता लेकिन इतना रिश्व रहेगा इससे आपको मुझे करना ही क्या है हमें बस यह डर लग रहा था कि पीएम श्री कोई नया बवाल नाओ ज कर शुका हूं ठीक है